जैसा कि आप सभी लोग को पता है कि बीपीएससी टीआरई टू में चयनित शिक्षक अभ्यर्थी और बीपीएससी टीआरई फ़र्स्ट के सप्लीमेंट्री रिज़ल्ट में चयनित शिक्षक अभ्यर्थियों का डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन और Counselling शिक्षा विभाग की तरफ़ से आपका 25 दिसंबर 2023 से लगातार जो है आपका स्टार्ट है। और देखिए, जब आप लोग यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन और Counselling के लिए जाएँगे तो वहाँ पर आपका PRAN के लिए आवेदन भी जो है वो लिया जाएगा। तो PRAN के लिए आपका यहाँ पर आवेदन लिया जाएगा तो उसके संदर्भ में आपके कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेगा, उसको यहाँ पर शिक्षा विभाग के माध्यम से प्रेस विज्ञप्ति जारी करके आपका जो है वो बताया गया। उसी के संदर्भ में आप यहाँ पर देखेंगे जो आपके जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय अररिया है, उनके तरफ़ से कार्यालय आदेश जो है वो जारी किया गया है, जिसमें आपका बोला गया कि बीपीएससी टीआरई टू में जो चयनित शिक्षक अभ्यर्थी हैं, उनका यहाँ पर Counselling के दौरान ही इनके PRAN के लिए आवेदन भी जो है आपका लिया जाएगा, ताकि जो आपका वेतन मतलब आपका यहाँ पर नियुक्ति वगैरह के होने के बाद यहाँ पर जो आपका वेतन वगैरह है, उसमें यहाँ पर भुगतान करने में किसी भी तरीके का आपका कठिनाई न हो। और इसके संदर्भ में जो भी आपके कंप्यूटर ऑपरेटर या फिर डाटा ऑपरेटर हैं तो उनको यहाँ पर आज आपका जो है वो ऑनलाइन ट्रेनिंग जो है आपका दिया गया है कि ये जो टीचर Counselling के लिए आएँगे तो इनका PRAN के लिए भी आवेदन आप लोगों को यहाँ पर जो है वो करना है। ये आपका कार्यालय आदेश जो है आपका हो गया। बाकी आप यहाँ पर देखेंगे तो सुबह जो आपका बीपी शिक्षा विभाग की तरफ़ से प्रेस विज्ञप्ति जारी किया गया था, जिसमें आपके Counselling के डेट जो है आपके डिसाइड किए गए थे तो उसी में आप यहाँ पर नीचे देखेंगे तो आपका PRAN के लिए जो डॉक्यूमेंट्स लगेगा उसको लेकर यहाँ पर जो है आपका बोला गया है। देखिए, सबसे पहले यहाँ पर आपका, आपको ध्यान रखना है कि जो आपका आधार कार्ड है उसमें ये जो आपका आधार कार्ड का वेरिफिकेशन प्रक्रिया होता है वो यहाँ पर आपका कंपलसरी है। बिना आधार कार्ड का वेरिफिकेशन से यहाँ पर जो आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन और Counselling है वो यहाँ पर आपका कंप्लीट होता ही नहीं है। स्टार्टिंग में ही इन लोग क्या करते हैं कि जो आपका आधार कार्ड नंबर होगा उसको इन लोग इंटर करेंगे और उस इंटर करने के बाद जो आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर ये लोग ओटीपी जो है वो भेजते हैं। फिर उसके बाद आप अपना ओटीपी जो है बताएँगे तो फिर यहाँ पर इस तरीके से आपका ओटीपी सक्सेसफुल होने के बाद यहाँ पर आपका आधार कार्ड वेरीफाई हो जाता है। फिर वेरीफाई होने के बाद जो आपका अन्य जो आपका आगे का प्रोसेस होता है डॉक्यूमेंट्स का जाँच वगैरह, तो वो यहाँ पर इनके माध्यम से इस तरीके से जो है वो किया जाता है। एक बात यहाँ पर यह भी ध्यान रखिएगा कि जैसे मान लीजिए आपको आप यहाँ पर बीपीएससी टीचर का फॉर्म भरे, उसमें आप मोबाइल नंबर कोई और इंटर किए हैं और जो आपका आधार कार्ड है उसमें आपका मोबाइल नंबर कोई और इंटर है, तो इससे कोई आपका दिक्कत नहीं है। ऐसा ये नहीं है कि आपने जो बीपीएससी टीचर का फॉर्म भरते टाइम जो आपने मोबाइल नंबर सबमिट किया हो वहीं आपका मोबाइल नंबर आपका आधार कार्ड में लिंक होना चाहिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है। बस यहाँ पर उन लोग को ओटीपी चाहिए होता है, ओटीपी आप बता देंगे, भले ही आपका ओटीपी मतलब आप आपके पास बस ओटीपी बताने का मतलब आप बता सकते हैं। तो ये यहाँ पर क्या है कि आपका आधार कार्ड वेरिफिकेशन यहाँ पर कंप्लीट जो है आपका हो गया। ध्यान रखिएगा कि यदि आप ओटीपी बताते हैं और यदि आपका यहाँ पर जो आधार कार्ड वेरिफिकेशन है वो आपका एरर या फिर इनकम्प्लीट आपका बताता है, ओटीपी सबमिट करने के बाद भी यहाँ पर आपका सक्सेसफुल नहीं होता है, तो वो लोग आपका Counselling और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन नहीं करेंगे। तो इसलिए यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर जो आपका आधार कार्ड का वेबसाइट होता है उस पर जहाँ पर जैसे आप लोग जाते हैं आधार कार्ड डाउनलोड करने, तो उस पर आधार कार्ड डाउनलोड करते हैं तो वो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी जो है आपका भेजता है। तो वहाँ से आप एक बार क्रॉस चेक जो है वो कर लीजिएगा कि ओटीपी आपका प्रॉपर आ रहा है आ रहा है या फिर नहीं, या फिर जो आपका आधार कार्ड में लिंक मोबाइल नंबर है वो यदि बंद बंद वगैरह है तो उसको रिचार्ज करके पहले से आप यहाँ पर सही जो है कर लीजिएगा, ताकि आपका जो समस्या है वो आपका उस टाइम पे वहाँ पर ना आए, नहीं तो वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा आपका दिक्कत होगा। यदि मान लीजिए उसके बाद भी ओ वगैरह नहीं आ रहा है तो जो आपका आधार कार्ड सेंटर होता है, जहाँ पर आपका आधार कार्ड अपडेट या फिर बनता वगैरह है तो वहाँ पर जाकर इस समस्या को जो है वो दिखा सकते हैं। क्योंकि बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थी होते हैं जिनके साथ इस तरीके का समस्या होता है कि आपका लिंक मोबाइल नंबर होने के बाद भी आपका ओटीपी जो है वो नहीं जाता है। ओटीपी आप यदि यहाँ पर नहीं बताएँगे तो आपका आधार कार्ड का वेरिफिकेशन प्रक्रिया कंप्लीट नहीं होगा और ये आपका स्टार्टिंग में ही उन लोग करते हैं, तो इसलिए ये आपका दिक्कत होता है। इसके बिना वो आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन और Counselling यहाँ पर करेंगे ही नहीं। यहाँ पर ये हो गया, यहाँ तक आपका क्लियर हो गया। फिर उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आप जो pran है, pran के लिए आवेदन करेंगे तो यहाँ पर आपका बैंक अकाउंट में आपका खाता जो है होना चाहिए। मतलब कोई भी आपका राष्ट्रीयकृत बैंक है उसमें आपका यहाँ पर खाता है तो यहाँ पर आपका pran के लिए आवेदन के लिए जो है वो चाहिए। यहाँ पर ऐसा नहीं है, ये आपका जरूरी नहीं कि बिहार में ही आपका अकाउंट होना चाहिए। यदि मान लीजिए आप बिहार के निवासी हैं, आपका खाता अदर स्टेट में है, या फिर आप अदर स्टेट के रहने वाले हैं, आपका खाता बिहार में है, या फिर आप अदर स्टेट के रहने वाले हैं और आपका खाता अदर स्टेट का है, मतलब जहाँ के हैं वहाँ का भी आपका खाता है तो भी आपका चल जाएगा। बस आपका जो खाता है वो आपका राष्ट्रीयकृत बैंक में जो है आपका होना चाहिए। इससे आपका बिहार या फिर अदर स्टेट से यहाँ पर कोई लेना देना जो है वो नहीं है। फिर उसके साथ यहाँ पर आपका कैंसिल चेक जो है आपका pran आवेदन के लिए जो है वो चाहिए होगा। किसी और का कैंसिल चेक नहीं, बल्कि जो आपका अकाउंट होता है आपका मतलब यहाँ पर कैंसिल चेक जो है आपका होना चाहिए। यदि मान लीजिए आपका कैंसिल चेक भी नहीं है तो यहाँ पर जो आपका पासबुक है, पासबुक का जो आपका पहला पेज होता है उससे भी आपका चल जाएगा। लेकिन जब यहाँ पर आपको पता चल गया कि कैंसिल चेक यहाँ पर चाहिए होता है तो ये आपका कैंसिल चेक ज़्यादा जो है आपका अच्छा होता है। तो जैसे ही आपका मान लीजिए B P S C T R E first के सप्लीमेंट्री रिजल्ट में आप लोग का मेरिट लिस्ट में नाम है तो आप चेक के लिए आवेदन कर लीजिएगा, बैंक से आप चेक जो है वो ले लीजिएगा, फिर यहाँ पर आप कैंसिल कर दीजिएगा, तो ये आपका कैंसिल चेक हो गया। उसी तरीके से यदि मान लीजिए B P S C T R E two में भी आप लोग का मेरिट लिस्ट आता है तो बैंक में आप एप्लीकेशन देकर चेक वगैरह जो है मंगा सकते हैं। थोड़ा सा ये आपका कैंसिल चेक वाला थोड़ा सा सही रहता है, बाकी आप नहीं है तो आपके पास ऑप्शन भी है कि जो आपका पासबुक है, पासबुक का जो आपका पहला पेज होता है जिस पे जिस पे आपके डिटेल वगैरह रहते हैं, तो उससे भी यहाँ पर आपके pran के लिए आवेदन जो है हो जाता है। फिर उसके बाद यहाँ पर जो आपका पैन नंबर है वो आपका यहाँ पर कंपलसरी होता है। आप यदि pran के लिए आवेदन करने जा रहे हैं और आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो आप यहाँ पर उसके लिए आवेदन ही जो है आप यहाँ पर नहीं कर सकते हैं। तो यदि मान लीजिए आपके पास पैन कार्ड है तो बहुत अच्छी बात है, बाकी पैन कार्ड नहीं है तो B P S C T R E first में आपका मेरिट लिस्ट में नाम है, या फिर B P S C T R E two में रिजल्ट जैसे ही बीपीएससी की तरफ से जारी किया जाता है तो उसमें आप लोगों का नाम है। तो यहाँ पर तो आपको तो पता चल गया कि आप जब Counselling के लिए जाएंगे तो आपको यहाँ पर आपका आवेदन pran के लिए लिया जाएगा। तो यहाँ पर पैन कार्ड के लिए जो है आप अपना आवेदन जो है वो कर दीजिएगा। और यहाँ पर जैसे आप पैन कार्ड के लिए आवेदन करते हैं तो तुरंत या फिर दो चार घंटे या फिर दस घंटे के बाद आपका कोई ई पैन नंबर वगैरह जो है आपका जहाँ से भी आप आवेदन करेंगे तो आपके पास अवेलेबल जो है आपका हो जाता है। तो उसी से जो आपका ई पैन नंबर होता है उसी से ये आप pran के लिए आवेदन जो है कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा नहीं है कि आप पैन के लिए आवेदन देंगे फिर उसके बाद जो आपका पोस्ट ऑफिस के माध्यम से पैन कार्ड आता है तो उसी का नंबर आपका जो है वो चाहिए कंपलसरी होता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप यदि ई पैन नंबर तुरंत ऑनलाइन करने के बाद आप यहाँ पर दे देते हैं तो उससे आपका यहाँ पर pran के लिए आवेदन जो है आपका हो जाएगा। तो ये जो आपके शिक्षा विभाग के माध्यम से आपके जो डॉक्यूमेंट्स बताए गए हैं इसका अपने पास व्यवस्था जो है पहले से ही कर लीजिएगा, क्योंकि उनके तरफ से जब प्रेस विज्ञप्ति जारी करके pran के आवेदन के लिए आपका बोला गया कि आपका आवेदन भी pran के लिए लिया जाएगा, तो संभवतः पूरा चांस है कि pran के लिए आवेदन जो है आपका यहाँ पर किया जाएगा। तो जो आपका अपने स्तर से आपके स्तर से डॉक्यूमेंट्स मांगा जा रहा है।
जिसमें Aadhaar card, mobile number link आपका कंपलसरी, बैंक अकाउंट किसी भी राष्ट्रीयकृत बैंक में कहीं का भी होना चाहिए, चल जाएगा। कैंसिल चेक, यदि कैंसिल चेक नहीं है तो पासबुक और यहाँ पर आपका पैन नंबर, मेन आपका पैन नंबर नहीं है उसके लिए आप ई पैन के लिए आवेदन कर सकते हैं, तो ई पैन भी आपका जो है वो चल जाएगा। इसके अलावा भी बहुत सारे आपके डॉक्यूमेंट्स होते हैं कि आपने कब जो है वो ज्वाइन किया, फिर उसके बाद कितना आपका रिटायरमेंट का डेट है, फिर डी नंबर या फिर इसके अलावा भी बहुत सारे एक्स वाई जेड नंबर होते हैं, तो वो आपका शिक्षा विभाग का काम है। वो शिक्षा विभाग के जो भी अधिकारी रहेंगे वो अपने स्तर से जब आप लोगों का आवेदन करेंगे तो वो लोग यहाँ पर सबमिट जो है कर देंगे। बाकी जो आपके स्तर से डॉक्यूमेंट्स का मांग किया जा रहा है तो आप अपने पास ये जो आपके डॉक्यूमेंट्स है इसका आप अपने पास व्यवस्था जो है वो कर लीजिएगा। जब भी आप यहाँ पर Counselling के लिए जाएंगे तो इन सभी डॉक्यूमेंट्स को अपने पास जो है वो रखते हुए जाएगा। तो ये आपका pran के लिए जो है आपका यहाँ पर इस तरीके से आपके डॉक्यूमेंट्स जो है आपका लगेगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर जो आपका शिक्षा विभाग है एक तरीके से देखेंगे तो सही आपका काम किया जा रहा है, क्योंकि इसमें बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थी ऐसे होते हैं कि जैसे मान लीजिए आप लोग का योगदान हो गया, आप लोग नियुक्ति वगैरह भी आपका हो गया, लेकिन यहाँ पर क्या है कि नियुक्ति वगैरह होने के बाद आपको समय नहीं मिल रहा है छुट्टी के लिए और आपने pran के लिए आवेदन किया, पता चले आपका pran के लिए जो आवेदन है वो आपका रद्द हो गया और अभी तक आपका सैलरी नहीं मिला, नहीं मिला क्योंकि BPSC TRE first में ऐसा ही आपका हुआ है। बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थी लगातार काम जो है कर रहे हैं और शिक्षा विभाग के माध्यम से पूरा कोशिश किया जा रहा है कि आप लोग का सैलरी वेतन का भुगतान जो है किया जाए, लेकिन कुछ न कुछ त्रुटियों के कारण आप लोगों का वेतन भुगतान नहीं किया जा रहा है। और इतने आपके जिले हैं और उस जिले में आपके इतने ब्लॉक वगैरह हैं, तो वहाँ पर जो आपके डीओ वगैरह होते हैं या फिर ब्लॉक के जो भी अधिकारी वगैरह होते हैं या फिर जो भी आपका संबंधित विद्यालय है वहाँ के जो हेडमास्टर वगैरह रहते हैं, तो उनके माध्यम से कोई उस तरीके का सही तरीके से आप लोग का काम जो है वो नहीं किया जाता है और कई जगह पे काफ़ी ज़्यादा पैसे का जो है आपका डिमांड किया जाता है। तो इसलिए पूरा शिक्षा विभाग की तरफ से पूरा यहाँ पर कोशिश किया जा रहा है कि जब आप लोग यहाँ पर Counselling के लिए आए तो वेतन से संबंधित हर एक आपका डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर कंप्लीट जो है आपका हो जाए, ताकि उसके बाद आपका वेतन भुगतान को लेकर कोई यहाँ पर आपका डॉक्यूमेंट्स को लेकर कोई मैटर ही नहीं रहे। आप जैसे ही नियुक्ति पाते हैं आप अपना विद्यालय में काम करते हैं और शिक्षा विभाग के माध्यम से जैसे ही आपका समय होता है उनके तरफ से जब आपका सैलरी दिया जाए तो आप सभी लोगों के अकाउंट में वेतन का भुगतान जो है आपका कर दिया जाए। कोई डॉक्यूमेंट्स वगैरह फिर कोई उस तरीके का लफड़ा न रहे, ताकि आप ब्लॉक में घूमें या फिर अपने हेडमास्टर से बोलें या फिर आप जो आपके जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय है वहाँ पर जाएं, क्योंकि कई टीआरई फर्स्ट में बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थियों का शिकायत है कि काफ़ी ज़्यादा आपका पैसा का जो है इस तरीके का डिमांड जो है आपका किया जा रहा है आपके वेतन भुगतान को लेकर। तो इसलिए बहुत अच्छी बात है, लेकिन इसमें कुछ ऐसे भी शिक्षक अभ्यर्थी होंगे जैसे मान लीजिए आप ऑलरेडी कहीं पर जॉब कर रहे हो या फिर BPSC TRE first में सेलेक्ट है, तो थोड़ा सा pran के लिए आप लोगों का थोड़ा बहुत दिक्कत होगा। बाकी अब देखिए शिक्षा विभाग की तरफ से किस तरीके से आपका मैनेज जो है किया जाता है। तो अभी के लिए अपडेट है, बाकी जैसे भी जो कोई भी अपडेट होगा हर एक चीज़ हम यहाँ पर इस platform right to education Sonbhadra पे शेयर जो है कर देंगे। बाकी मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless all, thank you.